लीबिया में प्रगती एवं विकास देश में नई सरकार ने कई महत्पूर्ण कदम उठाए तेल भंडारों का राश्ट्रे करण किया गया घुमन्तू जातियों को सीचित क्रिशी जमीन दी गई और उन्हें एक जगह बसाया सस्ते मूर्ले पर मकान भी दिये गए महिलाओं को समाज में पुरुषों के समान, स्थान दिलवाया और उनके अधिकार के लिए कानून भी बनाए कोई भी पुरुष एक से अधिक विवाह नहीं कर सकता था महिलाओं को स्वतंत्रता एवं समानता के अधिकार दिये गए महिलाओं को वयपार करने, संपत्ती रखने, सरकारी नौकरी करने के हक भी दिये गए लीबिया के लोगों की ओसत आयू पच्चास वर्ष से बढ़कर सतहत्तर वर्ष हो गई सन 2010 में लीबिया में स्त्री पुरुष साक्षर्ता दर 90 प्रतिशत रही इसी कारण पूरे अफ्रीका में सामाजिक कल्यान के छेत्र में लीबिया को सरोच स्थान प्राप्थ हुआ गदाफी के सैन शासन की निरंकुष्टा एवं मानो अधिकारों का उलंगन गदाफी और RCC का लोगतांत्रिक संस्थाओं में विश्वास नहीं था परिशदों के सदस्यों को RCC के आदेश मानने पड़ते थे परिशदें अपनी मर्जी से कोई भी निर्ने नहीं ले पाती थी इसलिए लोगों ने इन परिशदों में कोई विशेश रूची नहीं ली यही वो समय था जब राजनैतिक चुनवती देने वाले नेताओं का दमन किया गया सैनिक सरकार किसी भी प्रकार के विरोध को सहन नहीं करती थी तथा विरोधियों को बंदी बनाने वा मौत के घाट उतारने और अत्यचार के लिए कुरूर तरीके अपनाती थी नागरिकों को कोई संगठन बनाने की अनुमती नहीं थी और निस्पक्ष प्रेस को भी उभरने नहीं दिया गया